Tony Ka Aquarium में आप सभी का फिर से स्वागत। देखिए ये मैं लाइव आप लोगों को क्रॉस दिखा रहा हूँ वाइट मॉली की। ये क्रॉसिंग में चल रही है अभी। ये मेरा कम्युनिटी टैंक है। आप लोग इस टैंक को बनाना सीखना चाहते हैं तो मेरे वीडियो में दिया हुआ आप जाके देख सकते हो। ये देखिए मेरा वाइट मॉली कैसे क्रॉस में अभी चल रही है। देखिए ये क्रॉसिंग कर रही है, वाओ। तो इसी तरीके से आपकी मॉली को क्रॉस ब्रीड में बैठाएं अपनी कम्युनिटी टैंक में। ये देखिए, ये देखिए कैसे क्रॉस हो रहा है। इसको क्रॉसिंग के कुछ दिन बाद ये अभी देखिए हल्का लोडेड हुआ है दोस्तों, फुल्ली लोडेड अभी नहीं हुआ है। तो आपका वाइट मॉली को क्रॉसिंग में कैसे डालें, कैसे क्या करें, बच्चे कैसे लें, बच्चे को कैसे रखें, सारी चीज़ इसी वीडियो में मैं आज दिखाऊंगा। वाइट मॉली का बच्चा दिखाऊंगा आपको लेके। तो चलिए दोस्तों, आप देख रहे हैं Tony Ka Aquarium. मैं हर चीज़ घर पे ही बनाना सिखाता हूँ, ब्रीड करवाना दिखाता हूँ। तो आप लोग अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप लोग पुराने हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूँ आप लोगों से कुछ दिन बाद। पर आप लोग वीडियो में कहीं ना जाएं, आप लोग पूरा देखते रहें, तभी आपको एक एक स्टेप आपको समझ में आएगा। तो देखिए कुछ दिन बाद का रिजल्ट है दोस्तों। अभी बहुत बारिश हो रही है इसलिए धुंधला धुंधला लग रहा है दोस्तों। मैं बारिश में ही शूटिंग कर रहा हूँ। ये देखिए मेरा जो गप्पी सॉरी मॉली जो है वाइट, ये हल्का लोडेड हो चुका है। तो ये क्रॉसिंग में कंप्लीट हो चुकी है दोस्तों, क्रॉस कर चुकी है अपने मॉली के साथ, वाइट मॉली के साथ। तो अब मैं इसको निकाल लिया हूँ। देखिए दोस्तों, ये एक्वेरियम मैंने बनाना सिखाया है। ये एक्वेरियम नहीं है, ये एक छोटा सा पॉन्ड है, यानी तालाब बोल सकते हो। तो चलिए मैं ऊपर से जो मेरा ऊपर छत में जो मेरा कम्युनिटी टैंक है उससे निकाल के मैं अपने पॉन्ड में डाल दिया दोस्तों। और ये देखिए मेरा गप्पी सेटअप है, ब्लैक गप्पी को मैंने ब्रीड में बैठाया है। और ये देखिए ये वाइट मॉली को मैंने एक्लेमाइट करने के लिए रख दिया था। अब फिलहाल मैंने इसमें छोड़ दिया अपने पॉन्ड में। ये हल्का लोडेड है दोस्तों। तो कुछ दिन बाद मैं मिलता हूँ दोस्तों, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये मेरा एक ब्लैक मॉली भी लोड हो चुका है, इसको भी मैं अलग कर लेता हूँ। फुल्ली लोडेड है। ये दो चार दिन में ही बच्चे गिले करने वाली है, यानी बच्चे देने वाली है। तो आप लोग भी अपने घर पे मॉली से कैसे बच्चे लें, किस तरीके से लेना है, कैसे रखना है, कौन से जगह में रखना है, बच्चे को कैसे निकालना, सारी चीज़ मैं दिखाऊंगा। तो ये देखिए मैंने वाइट मॉली को जो ऊपर से मैं अपने छत से लेके आया नीचे कम्युनिटी अपने पॉन्ड में, ये देखिए फुल्ली लोडेड हो चुका है दोस्तों। ये पूरा एक महीना का रिजल्ट है दोस्तों, एक महीना बाद का रिजल्ट देखिए फुल्ली लोडेड हो चुका है। एक ब्लैक मॉली भी है उसके साथ, तो मैं दोनों को ब्रीड में बैठाऊंगा।
ये आप देख सकते हो, ये मेरा वाइट मॉली। आज मैं वाइट मॉली का वीडियो दे रहा हूँ आपको। वाइट मॉली के बच्चे कैसे आएंगे, कौन से कलर में आएंगे, चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए मेरा बेटा फिश। तो मेरा बेटा फिश कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं। तो आज मैं बोल में आपको ब्रीड करवाना दिखाऊंगा, बच्चे लेना दिखाऊंगा। इससे पहले मैंने पानी के बोतल में वाइट मॉली का बच्चा दिखाया था लेके, तो आज मैं बोल में फिश बॉल जो आप लोगों के घर में है उसमें आप ब्रीड करवा सकते हो, मॉली के बच्चे ले सकते हो। किस तरीके से लेना है, कैसे लेना है, बच्चे को कैसे रखना है, बच्चे को सेपरेट कैसे करना है, सारी चीज़ इसी वीडियो में आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो ये देखिए मैंने दोनों मॉली को एक्लिमेशन के लिए छोड़ दिया है। तो कुछ देर बाद मिलते हैं, 20 मिनट बाद। देखिए मेरा एक्लिमेशन चालू हो चुका है दोस्तों, कंप्लीट हो चुका है। तो अब मैं ब्लैक मॉली को इसमें डाल दिया। अब मेरा वाइट मॉली जो है इसको भी मैं डाल देता हूँ। ये देखिए दोस्तों फुल्ली लोडेड है दोस्तों, ये भी 2-4 दिन में ही अंडे या बच-, बच्चे गिले करने वाली है। सॉरी दोस्तों, बच्चे गिले करने वाली है। तो चलिए आपसे मिलते हैं कुछ दिन बाद। तो ये देखिए पूरा अपने पॉन्ड में ये सेट हो रही है धीरे धीरे। ये देखिए एक दिन बाद का रिजल्ट है दोस्तों, ये पूरा सेट हो चुका है। देखिए मैं किस तरीके से दिखा रहा हूँ आपको, एक एक स्टेप दिखा रहा हूँ दोस्तों। ये पूरा सेट हो चुका है, देखिए कैसे घूम फिर रहा है दोस्तों, पूरा अपना पॉन्ड को ये पहचान गई है। तो ये अब बच्चे को अपना रिलीज़ करने वाली है कुछ ही दिनों में। तो आप मेरे वीडियो को पूरा देखें, एक एक स्टेप देखें, बच्चे कैसे लेना है, बच्चे को कैसे रखना है, पेरेंट को कहाँ रखना है, सारी चीज़ मैं इसी वीडियो में दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ दिन बाद। तो ये देखिए दोस्तों कुछ दिन बाद का रिजल्ट है, मेरा वाइट मॉली ने बच्चे गिले कर दिए हैं दोस्तों, पूरा बच्चा भरा हुआ है। तो मैं नहीं था, नहीं तो मैं लाइव वीडियो दिखाता आपको। मैं मार्केट में था और आके देख रहा हूँ दोस्तों ढेर सारा बच्चा है और बच्चे को खा रहा दोनों मौली मिलके। तो कभी भी आप पेरेंट को यानी माँ को कभी भी बच्चों के साथ ना रखें। तो क्या करना है, कैसे करना है, कहाँ रखना है वो भी देख लीजिए कि मैं क्या कर रहा हूँ। मेरा ढेर सारा बच्चा, हमको लगता है कि दोस्तों 100 से ऊपर बच्चे गिले किए थे, पर अभी भी 50 के ऊपर ही बच्चे हैं मेरा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं एक बोल में पानी ले लेता हूँ और पेरेंट को यानी माँ को फिर से अलग कर देता हूँ दोस्तों, ताकि बच्चे खुश रहे और आपका बच्चा हेल्दी रहे और उसे मारे नहीं, खाए नहीं दोस्तों। तो उसके लिए सबसे पहले आपको दोनों मौली को अलग करना है। मेरा एक ब्लैक मौली भी है और एक वाइट मौली है। तो ब्लैक मौली अभी भी फुल्ली लोडेड है, वो बच्चे नहीं दिए हैं, और वाइट मौली जो है बच्चे दे चुके हैं दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। मैं दिखाऊंगा इसका पेट एकदम पूरा खाली हो चुका है। और बच्चे का कलर देखिए दोस्तों, ना ब्लैक आया है ना वाइट आया है, दोनों में से कोई कलर नहीं आया है दोस्तों। ये सिल्वर टाइप का कलर मुझे लग रहा है। अभी तो फिलहाल बच्चा है, कौन सा कलर आएगा मुझे भी पता नहीं है। तो ये वाइट नहीं है, ब्लैक भी नहीं है, सिल्वर, हल्का सिल्वर लग रहा है दोस्तों।
मुझे लगता है ये वाइट ही होगा बड़े होके। तो ये देखिए, मैं बच्चे को अब निकाल लेता हूँ एक एक करके। देखिए, ये देखिए बच्चे का कलर। तो आप लोग कलर देख के बताइए दोस्तों, ये कौन से कलर में आने वाला है, मुझे भी मालूम नहीं है दोस्तों। मैंने पहली बार वाइट मॉली के साथ वाइट मॉली को ही क्रॉस करवाया है। तो ये कौन सा कलर आने वाला है आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। मुझे मालूम नहीं है कि वाइट मॉली के साथ वाइट का कलर वाइट ही आता है, मुझे मालूम है। पर अभी जो कलर देख रहा हूँ ये सिल्वर टाइप का मुझे लग रहा है दोस्तों, प्लेटी जैसा लग रहा है। तो ये कौन सा कलर आने वाला है, किस तरीके से आने वाला है, ये मुझे मालूम नहीं है। आप लोग कमेंट ज़रूर करें कि ये कौन सा कलर आएगा, वाइट आएगा या सिल्वर टाइप का आएगा या ब्लैक आएगा। मुझे नहीं लगता कि ये ब्लैक आएगा क्योंकि ये सिल्वर है। ब्लैक का मैंने आपको दिखाया है, ब्लैक मॉली के बच्चे वो ब्लैक ही होते हैं। ये कुछ अलग ही हटके आया है दोस्तों कलर। तो ये आप लोग देख रहे हैं Tony Ka Aquarium. आप लोग कोई सा भी चीज़ अगर आप लोगों को नॉलेज में नहीं है तो आप मेरे वीडियो में जाके देख सकते हो, मैंने बहुत सारे चीज़ सिखाए हैं। तो ये देखिए मैंने सारे बच्चे को कलेक्ट कर लिया दोस्तों और सारा बच्चा मेरा हेल्दी है, सिर्फ एक मर चुका है दोस्तों, क्योंकि उसके माँ ने उसे मारने की कोशिश किया था जिससे चोट लग चुका उसका पेट में, इसीलिए एक बच्चा मर चुका है। और इससे पहले शायद कुछ बच्चे खा लिए हैं दोनों मौली ने, तो इसीलिए मैंने दोनों को अलग कर लिया है। और ये देखिए ये मेरा ब्लैक मौली है, देख सकते हैं दोस्तों, ब्लैक मौली है, गप्पी है, रेड गप्पी का बच्चा है, ब्लैक रेड गप्पी का बच्चा है।
उल्टा
तो सभी गप्पी के जो मैंने पॉन्ड बनाए हैं बच्चे के लिए, छोटे-छोटे पॉन्ड, बच्चे को आप अलग से रखें कभी भी।
उल्टा।
मैं हर बार बोलता हूं दोस्तों, बच्चे को सेपरेट कीजिए, क्योंकि बड़ों के साथ रखिएगा तो वो खा जाएगा। तो ये देखिए मेरा गप्पी टैंक है, गप्पी फिश का जो बेबीज़ होता है उसके लिए मैं टैंक बनाया हूँ। इसका वीडियो मेरा दिया हुआ है कि गप्पी फिश का बेबी का टैंक कैसे बनाएं, उसका वीडियो मिल जाएगा, आप मेरे वीडियो में जाकर देख सकते हो। तो चलिए मैं सारे बेबीज़ को अलग-अलग करके मैं इसी टैंक में डाल के रख देता हूँ, क्योंकि इसमें मेरा सारा बेबी रहता है, चाहे वो गप्पी का हो, ब्लैक मॉली का हो, चाहे रेड और ब्लैक मॉली से जो मैंने क्रॉस करवाया था, गप्पी और मॉली से भी जो क्रॉस करवाया था, सारे के बच्चे इसी में हैं दोस्तों, आप लोग देख सकते हो। ये देखिए कलर देख सकते हो दोस्तों, इसका कैसा कलर आया है, एकदम सिल्वर टाइप का कलर है दोस्तों। तो सारे बच्चे को मैंने अलग कर लिया और इसके मदर को मैं आप दिखलाता हूँ दोस्तों। ये देखिए पूरा पेट खाली हो चुका दोस्तों, अब इसका मदर का कोई काम नहीं है, इसको मैं फिर से पॉन्ड में ही डाल के रख दूंगा। ये फिर एक महीने बाद फिर क्रॉस करेगी दोस्तों, फिर से ये बच्चे देने के लिए रेडी हो जाएगी एक महीने बाद। और ये देखिए मेरा ब्लैक मोली को अलग कर लिया मैंने। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और आप लोग कमेंट नहीं करते हैं दोस्तों। ये देखिए एक्लिमेशन कंप्लीट हो चुका, अब मैं फिर से इसे पॉन्ड में डाल देता हूँ। कुछ दिन बाद ये फिर से ये रेडी हो जाएगी बच्चे देने के लिए। तो ये आप लोग Tony Ka Aquarium देख रहे हैं दोस्तों। आप लोग अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।